Hello friend welcome back My youtube channel friend तो friend आज हम बात करते हैं कि कम पैसो में gardening कैसे करें तो friend हमारे यां जो भी waste चीज़े निकलती है जो भी cold निकलता है हम उसका use कर के gardening कर सकते है तो friend ये paint के dividend जब भी हमारे यां paint होता है तो इस तरीके के dividend करते हैं हम उनको cold बेच देते हैं उनको हम इस तरीके से प्लांट लगाने के लिए यूज कर सकते हैं तो मैंने फ्रेंड इसमें जेट प्लांट लगाया है क्योंकि जेट प्लांट कटिंग से ग्रो हो जाता है तो फ्रेंड में प्लांट भी ऐसे चूज करने चाहिए जो cutting से easily grow हो जाते हैं जिसी की plant में हमारा खर्चा ना हो और कहीं से हमें थोड़ी सी cutting मिल जाए तो हम उसे plant में लगा दें तो इस तरीके से हम gardening कर सकते हैं और friend ये देखिए करवा चोथ का कलस है तो इस तरीके के कलस friend हर साल निकलते ही रहते हैं और पूजा में जब भी नवरात्रे आते हैं तो बहुत सारे कलस हमारे इकटे हो जाते हैं पूजा के कलस हैं तो उन्हें फैंक भी नहीं सकते हैं तो हम उनका इस तरीके से यूज कर सकते हैं उनमें अपने plants लगा सकते हैं फ्रेंड यह देखिए मैंने इसमें रियो प्लांट लगाया और फ्रेंड रियो प्लांट भी एक ऐसा प्लांट है जो कटिंग से ग्रो हो जाता है एक प्लांट कहीं से भी आप ले आईए तो इसके नीचे जड़ों में से रनर्स निकलते हैं उनको निकाल कर हम दूसरे पॉर कभी कुछ हो जाता है तो इस तरीके से कप हम अक्सर फैक देते हैं तो हम कप का इस तरीके से यूज कर सकते हैं हम कप में होल करके और अपने प्लांट लगा सकते हैं तो फ्रेंड आप देख सकते हैं रियो प्लांट इसमें कितने अच्छे से ग्रो हो रहा है और जैट प्ल तो हो जाते हैं तो यह देखे इस तरीके से मैंने अपने प्लांट लगा रखे हैं कबार में से जो भी चीए निकलती हैं उनका रियूज करके अपने प्लांट लगा सकते हैं और कम पैसों में गार्णिंग कर सकते हैं इस तरीके से और हमें थोड़े अगर हमें प्लांट खरी तो इस तरीके से हम अपने जैसे मिरच के टमाटर के जो भी प्लांट होते हैं इनको वोटलों में ग्रोध कर सकते हैं और अच्छे से यह ग्रोध हो जाता है और फ्रेंड यह देखिए यह भी मेरे बेश्ट से बने वह प्लांटर हैं तो यह मिठाई के डिब्ब दोट लावर का फ्लांट और पैंजी लगा सते लिए चोटे जब लोग घृजिक योगर चेवह घृणई हैं इनके पिंचिंग कर दो tigers कितने हैं से घन्झी तो मैंने उसका भी यूज कर लिया उसमें कलंचो की बहुत सारी कटिंग लगा दी थी यह देशी वाली वरायटी है और इसपे देखिए फ्रेंट कलिया भी बनी हुई है और यह भर गया है पूरा इससे तो अब इसपे फ्लावरिंग शुरू होने वाली है तो यह बहुत ही स सुन्दर लगेगा और कलंचो भी फ्रेंट एक ऐसा प्लांट है जो कटिंग से इजली ग्रो हो जाता है एक पर्मानेंट प्लांट है और सर्दियों में इसे फ्लावरिंग भी होती है तो यह अच्छे से पूरी साल चल जाता है यह बहुत ही ब्यूटिफुल लगता है तो आप इस तरीके के प्लांट चूस कर सकते हैं और फ्रेंट यह देखिए यह बोटलों का मैंने हैंगिंग प्लांटर बनाये था और इसमें भी मैंने ऐसे ही प्लांट लगाएं जो कटिंग से ग्रो हो जाते हैं ताकि कम से कम हमारा प्लांट में खर्चा हो हम कम से कम खर्चे लगा थी मैंने और वो भी अच्छे से ग्रो गई है और अच्छे से यह चल रहा है तो इस तरीके से आप भी बोटलों का यूज कर सकते हैं और अपने प्लावरिंग भी सुरू है कितना फ्ल्रावरिंग में कोई भी बेस्ट चीज हो तो उसको उस से देखती हूं कि इसका मैं कैसे यूज कर सकूं अपने पलांट लगाने में मैं अधिकतर दो मैं सारी यूज कया पांटर जगा है तो क्लेश हुआ पूर कर द या है शोम और इसे इस कर रहा है और यह थे क्यों बचल कर लिया है तो इस तरीके से हम gardening कर सकते हैं कम पैसों में यह देखे फ्रेंड अगर आपको गमले भी खरीदने हैं तो फ्रेंड यह देखे मैं 10-10 रुपे के गमले खरीदे हैं जो प्लास्टिक का सामन बेचने आते हैं उन पर easily गमले मिल जाते हैं तो आप इस तरीके के गमले खरीज सकत हैं तो फ्रेंड आपको विडियो थोड़ा सभी अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करें बाई बाई फ्रेंड करेंड करेंड करें